किसान भाइयों, आप सोच रहे होंगे कि धान की खेती के बाद से मैं कहाँ गायब हो गया। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर बता दूँ कि एसटीआर खेती पे मैं प्रॉपर जो है गेहूँ संबंधित जानकारी, गन्ने संबंधित जानकारी लेकर आ रहा हूँ। और इस पे जो है सुखदेव जी के अच्छे अच्छे महत्वपूर्ण वीडियो भेज रहे थे, अच्छी जानकारी आपको दे रहे थे। तो मैंने सोचा कि इस पे प्रॉपर जो है आपको aalu की जानकारी मैं देता रहूँ और आपको पसंद भी आ रही है। तो इसलिए दोस्तों, आगे कुछ टाइम तक और भी aalu की वीडियो आने वाली हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि aalu की खेती के अतिरिक्त दूसरे टॉपिक पर भी वीडियो आनी चाहिए तो आप कमेंट में बताइए। भाई, आपके कमेंट बहुत महत्वपूर्ण हैं। अगर आप अपने टॉपिक के बारे में जानकारी कमेंट में बताते हैं, जिस फसल के बारे में, तो उसकी जानकारी आपको प्रॉपर मैं देता रहूँगा। और क्योंकि सुखदेव जी ने काफ़ी और भी वीडियो मेरे पास भेज रखी हैं, तो वो भी वीडियो बीच-बीच में मैं देता रहूँगा। बाकी आप चाहते हैं कि रेगुलर अभी जो वीडियो aalu की आनी है वो उन्हीं की आएँ, तो दोस्तों इसी तरह आप सपोर्ट कीजिए और वीडियो देखते रहिए। आपकी एक कमेंट बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों एक लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो हमारा सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करिए। आज का वीडियो दोस्तों सुखदेव जी का है, तो वो वीडियो भी आप aalu की जानकारी का देख सकते हैं। अगर आपको aalu की जानकारी में भी कुछ ऐसी चीज़ें जानना है तो वो भी कमेंट में बता सकते हैं। चलिए दोस्तों, गेहूं की वीडियो देखना हो तो एस टी आर kheti ऑफिशियल पे देख सकते हैं, और अगर आप aalu की वीडियो अभी कुछ टाइम तक देखना चाहते हैं तो इस चैनल पर भी देख सकते हैं। दूसरे टॉपिक के बारे में आप बताइए तो मैं इस पर उस टॉपिक को भी शामिल कर लूँगा।
किसान भाइयों नमस्कार, मैं सुखदेव पोटैटो सीड फार्म से। आज हम आपको जो चीज़ दिखा रहे हैं वो दिखा रहे हैं रोगिंग कैसे होती है। आज हमारी ये लास्ट रोगिंग चल रही है, पीछे बेल भी कट हो रही है और ये लास्ट रोगिंग भी चल रही है। अब ये हमारे भाई हैं वर्कर, ये इनके हाथ में थैले हैं, जो पौधा मिक्सिंग वाला या किसी दूसरी वैरायटी का खेत में है तो उसको उखाड़ते हैं, इनको पूरी पहचान है। भाई आप कितने साल से कर रहे हो काम?
दस साल से हम कर रहे हैं।
आपको सारी वैरायटियों की पहचान है?
हाँ पूरी
आप कैसे पहचानते हो अगर कोई दूसरी वैरायटी का पौधा है तो उसको कैसे पहचान लेते हो?
पत्ते से पत्ते से।
पत्ते से पता लग जाता है।
हाँ पता लग जाता है।
और अगर आपको गलती से कोई छूट जाए, जब ये अब ये aalu पचास दिन का आज, तो जो पौधा आप उखाड़ते हो उसके नीचे से भी aalu निकालते हो?
हाँ निकालते हैं।
सारे aalu?
सारे aalu निकाल देते हैं।
aalu निकाल के किस में डालते हो?
थैले में।
थैले में। अब मैं आपको दिखाऊंगा ये कैसे आगे जाके पीछे जाके कैसे aalu निकालते हैं और जो इन्होंने aalu के पौधे निकाले हैं वो भी दिखाऊंगा। इसके कराने से, रोगिंग कराने से क्या होता है कि जो भी वैरायटी मिक्स है, अगर कोई दूसरी वैरायटी का पौधा है तो ये पहचान लेते हैं इनको। ये बहुत टेक्निकली बंदे हैं, जिनको काफ़ी साल हो गए इस काम को करते हुए, पीढ़ी दर पीढ़ी इस काम को कर रहे हैं ये। अब मैं आपको दिखाऊंगा ये कैसे aalu के पौधे को पहचानते हैं। देखो ये जो aalu का पौधा है, ये इन्होंने अलग वैरायटी का निकाल दिया है।
चिप वन का था।
ये चिप्सोना वन है, चिप्सोना वन है, सूर्या में लगा हुआ था।
सूर्या में लगा था।
जब हम स्टोर में या कहीं पे भी हमारे से कोई गलती हो जाती है, मिक्स हो जाता है, तो उसको ये पहचान के निकाल देते हैं। अब दिखाओ, ये कौन सी वैरायटी है भाई?
और ये रहा ये रहा यहाँ पे। ये भी चिप ये चिप वन का ही था।
ये भी चिप वन है। और देखो उसमें कौन सी दूसरी कोई वैरायटी में चिप वन है सारी।
ये भी चिप वन का ही था। ये चिप वन का ही ज़्यादा ज़्यादा था।
सारे पौधे ये निकले हुए हैं। अब अगर इन पौधों के नीचे जो aalu बना है वो छोड़ दिया जाए तो एक पौधे के नीचे मान के चलो दस aalu बन गए। अब दस aalu खेत में अलग वैरायटी के उग जाएँगे। ये इसलिए हम कराते हैं और हमारी बहुत बड़ी ये यहाँ से देखो, यहाँ से टोटल aalu उन्होंने निकाल दिए हैं और aalu का पौधा भी उखाड़ दिया है।
यहाँ से निकला एक aalu.
ये सारी चीज़ें हम अपने बीज में जीरो करके चलते हैं। देखो जी, ये भी निकाले हुए हैं अलग अलग वैरायटी के। अब दिखाता हूँ इन्होंने जो aalu इसमें से नीचे से निकाले हैं वो देखो, ये देखो जी कितने aalu लगे हुए हैं। अगर ये दूसरे खेत में जाके लग जाते हैं किसान के तो कितने पौधे बनने के चांस होते हैं। इसलिए हम सीड की क्वालिटी को यहीं पे क्लियर कर देते हैं कि कोई मिक्सिंग वगैरह नहीं होती है। देखो जी कितने aalu इन्होंने निकाल दिए हैं। aalu भी साथ साथ निकालते हैं, साइज़ भी बन गया था aalu का। जहाँ से पौधा उखाड़ेंगे वहीं से aalu निकालेंगे।
पहले में नहीं निकला था, दोबारे में निकल गया।
पहले दो बार हो चुकी है, आज तीसरी बार लास्ट बार हो रही है।
पहले ट्यूमर कम पड़े थे, अब जो पड़े हैं।
पहले ट्यूबर कम थे वो भी साथ साथ निकलते थे, अब जो ट्यूबर बने हैं वो भी साथ साथ निकाले जा रहे हैं। और इसके लिए aalu का पौधा पहचानने के लिए बहुत एक एक्सपर्ट टीम ही इसको पहचान सकती है। नॉर्मल किसान को तो इसकी पहचान भी नहीं होती। इसीलिए हम कहते हैं कि हमारे बीजों में ना तो कोई मिक्सिंग आती है, ना कोई वायरस आता है, ना कोई रोग। जब हम सब चीज़ों को अपने फार्म पे ही कंट्रोल कर देते हैं तो आगे जाके वो समस्या बढ़ ही नहीं सकती। अब इस खेत की वो करके चले गए हैं, इधर पूरे प्लाट के करके चले गए हैं। ये ऐसे ऐसे तीन से चार मेड़ लेके जाते हैं और बैग में प्लास्टिक के थैले इनके पास हैं, उसको ले जाके जब भर जाएगा बाहर डालेंगे, फिर हमारे वर्कर आएंगे वो उसको उठा के लेके जाएंगे। दिखाना भाई इस बैग में क्या डाला हुआ है, एक बार दिखाओ ताकि दूसरे किसान भी जागरूक हो जाएं। फोल्ड करो, फोल्ड करो पूरा। ये देखो जी जड़ समेत,
ये देखो।
ये देखो जड़ समेत इन्होंने निकाले हैं। अब जब ये भर जाएगा फिर इसको ये खाली करेंगे। हर पौधे की हर वैरायटी की इनको पहचान होती है कि कोई दूसरी वैरायटी का पौधा अगर खेत में आ गया उसको निकाल के बाहर डाल देना है।
यहाँ पे aalu के बीज में सबसे बड़ी गेम की मिक्सिंग वगैरह नहीं होनी चाहिए, यहाँ पे भी आपको देखना पड़ेगा। aalu की फसल लगाने से लेके किसान भाइयों हार्वेस्टिंग तक aalu की फसल पे हमारा प्रॉपर ध्यान बना रहता है। जितनी भी टोटल जो सीड प्लॉट तकनीक की चीज़ें हैं वो फॉलो करके ही हम चलते हैं। देखो इतना माल निकल गया, उधर भी ये सारी चीज़ें हम बारीकियों से चेक करके चलते हैं ताकि सीड की क्वालिटी बहुत ही बहुत ही अच्छी बन जाए और आगे जाके किसानों को किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े।